सब सवाल करते हैं कि मेरी द्वारका माई कहाँ पर है। सब मुझसे पूछते हैं कि बाबा आपकी द्वारका माई कहाँ है, आप कौन सी द्वारका माई में रहते हो, शिरडी वाली द्वारका माई में या कहीं और। तो मैं तुमसे कहता हूँ, क्या तुम्हें अभी तक पता नहीं चला कि मेरी द्वारका माई कहाँ है और कौन सी द्वारका माई है जहाँ पर मैं रहता हूँ? तो मैं आज बताता हूँ कि मैं अपने हर बच्चे के दिल में रहता हूँ, हर बच्चे के पास रहता हूँ और वहीं पर हर बच्चे का दिल मेरी द्वारका माई है, हर दिल मेरी द्वारका माई है और हर बच्चा मेरा बच्चा है। तुम्हें पता है, मैं तुम्हारे घर में रहता हूँ और तुम्हारे घर में रह के मैं बहुत खुश होता हूँ। मुझे अच्छा लगता है, मुझे अच्छा लगता है तुम्हारा यूँ आते जाते मुझे देखना। मुझे अच्छा लगता है जब तुम मुस्कुराकर मुझे बाबा कहकर बुलाते हो। मुझे अच्छा लगता है जब तुम मेरी पूजा के लिए मुझे नैवेद्य भी अर्पण करते हो, मुझे खाना खिलाते हो। और मुझे अच्छा लगता है जब तुम बोलते हो कि बाबा आओ हम एक साथ खाना खाएंगे। और तुम यकीन नहीं मानोगे, मैं उस तुम्हारी थाली से खाना खाता हूँ, तुम्हारे साथ खाना खाता हूँ। तुम महसूस तो करके देखो, क्योंकि मैं तो हमेशा ही तुम्हारे पास पास होता हूँ, हमेशा तुम्हारे साथ साथ होता हूँ। तुमने कितनी बार मुझे कहा है कि बाबा अपने होने का एहसास कराओ, और तुम्हें पता भी है मैंने हर बार तुम्हें अपने होने का एहसास कराया है, हर बार कराता हूँ। तुम जितनी बार भी मुझे कहते हो मैं उतनी बार तुम्हें एहसास कराता हूँ, महसूस कराता हूँ और मैं तुम्हारे साथ रहता हूँ। तुम कितनी बार सोचते हो कि तुम शिरडी नहीं आ रहे हो और ये भी सोचते हो कि शायद मैं तुम्हें बुला नहीं रहा हूँ, तो ऐसा ख्याल अपने दिल और दिमाग से निकाल दो। बस ध्यान से एक बात सुनो, मैं चाहता हूँ कि जब तुम्हारा मन करे तब तुम आओ। मुझे पता है तुम्हारा मन हमेशा करता है, लेकिन तुम जिस तरीके से आना चाहते हो तुम उस तरीके से आओ, तुम वैसे आओ। मैं तुम्हें वैसे ही आते देखना चाहता हूँ, क्योंकि अगर तुम जिस तरीके से आना चाहते हो और नहीं आ पाए ना, तो तुम्हारे मन में एक ग्लानि रह जाएगी। इसलिए इसलिए मैं तुम्हें समय दे रहा हूँ कि पहले तुम अपना वो तरीका अपने पास ले आओ और उसी तरीके से मेरे पास आओ, ताकि तुम्हारी जो खुशी है वो दुगनी हो जाए, ताकि जब तुम मेरे पास आओ तो उतनी ही खुशी और उतने ही उत्साह के साथ आओ, क्योंकि तुम अपने तरीके से आए हो। तो इसलिए निश्चिंत रहो और इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है। खुश रहो, हमेशा खुश रहो।